हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का COMIC WORLD चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं राज कॉमिक्स में परमाणु सीरीज़ का अगला कॉमिक Ek Se Do Do Se Sau. संजय गुप्ता पेश करते हैं Ek Se Do Do Se Sau. भागने में अपनी पूरी जान लगा ले चोंचे, वरना बाकी की ज़िंदगी जेल में गुजारनी गुजरेगी, क्योंकि हमारे पीछे दिल्ली पुलिस का वह काइया इंस्पेक्टर पड़ा हुआ जिसका नाम है इंस्पेक्टर विनय। सही सलामत इस बिल्डिंग के ऊपर पहुंच जाए, फिर इस इंस्पेक्टर विनय के सारे का सारा काइयापन धरा रह जाएगा, क्योंकि ऊपर हमारी हिफाजत करने के लिए मौजूद है सरिया। सरिया तैयार हो जा, तेरा शिकार आ रहा है। आने दे, सरिया उसे वापस नहीं जाने देगा। थाड़ उफ, मेरी वापसी हर हाल में तय है, तुम सबके साथ। आ! यह खूनी सरिया भी तेरे साथ जाएगा ताकि इसकी बरामदगी दिखाकर तुझे कई सालों के लिए अंदर भेजा जा सके। अरे उसे एक एक क्या हुआ, अचानक चीखने क्यों लगा? आई! वह, ओ! अचानक इंस्पेक्टर विनय ऐसे चौंका था मानो उसने जागते हुए कोई सपना देखा हो। सामने का सीन ही अपने के सीन जैसा था, सपने के सीन जैसा था। एक सरिया एकाएक चार में बदल गया, क्या हो रहा है ये? कहीं मेरी आंखें धोखा तो नहीं खा रही? उफ, नहीं, ये सच्चाई है। लेकिन ये कल्पना जैसी बात एकाएक सच्चाई में कैसे बदल गई? ओह, ये तो मुझे इस इमारत से नीचे फेंक देने को उतारू है। अच्छा है, इस तरह इंस्पेक्टर विनय को यहाँ से जाने और इन चारों से निपटने के लिए परमाणु को आने का मौका मिलेगा। परमाणु वहाँ पहुँचने वाला था और कोई वहाँ से जा रहा था। देखा मेरा कमाल, जैसे ही आल्पिन रूपी डार्ट उस बदमाश के शरीर में गया वैसे ही वह एक से चार हो गया। अब भी तुम्हें मेरी मशीन पर शक है? नहीं, बाकी की बातें तुम्हारी लैब में पहुँच कर करते हैं। इधर परमाणु पहुँच चुका था। था मुझे इन चारों के दिमागों को एक साथ ही ठिकाने लगाना होगा। सरिया के शरीर से अलग हुए इन तीनों प्रतिरूपों में वह ताकत और फुर्ती नहीं है जो असली सरिया में है, इसलिए मुझे पहले इन तीनों को ही जकड़ना होगा। अब बारी है उसकी। अब सभी को इकट्ठा करता हूँ। अरे ये तीनों गायब हो रहे हैं। ओह, जैसे अनोखे तरीके से सरिया के तीन प्रतिरूप बने थे वैसे ही गायब भी हो गए थे, लेकिन परमाणु के लिए सैकड़ों सवाल छोड़ गए थे। सरिया के भी तीनों प्रतिरूप बने कैसे और गायब कैसे हो गए? परमाणु के हर सवाल का जवाब यहाँ था। तुमने मेरे प्रक्षेपण करने वाली मशीन की पावर का नमूना देख ही लिया है गुणाकार। अपनी इस मशीन की बदौलत मैं तुम्हारी गुणा होने वाली पावर को किसी में भी भर सकता हूँ, यानी एक से दो और दो से सौ होने वाली जो अनोखी पावर तुम में है, मैं उसकी मदद से संसार की किसी भी चीज़ को तुम्हारी तरह गुणा कर सकता हूँ। नमूना तुम देख चुके हो, अब बोलो तुम मेरा साथ देते हो या नहीं? सोचूंगा, पहले मैं अपने हाथों से देखूं कि तुम्हारी मशीन इस मकड़ी को मेरी तरह गुणा कर पाती है या नहीं। म-, मकड़ी? मकड़ी को गुणा मत करना गुणाकार, ये मुझे खा चाहिए। आ! हाँ हाँ, आर्चोनोफोबिया यानी मकड़ियों से डरने वाला गुणाकार का साथी हरगिज़ नहीं हो सकता। और वैसे भी गुणाकार को किसी को साथी बनाने की ज़रूरत नहीं है। गुणाकार के साथ के लिए तो उसके प्रतिरूप ही बहुत है। ओह, तो तुम अपने प्रतिरूपों से मुझे पकड़वा क्यों रहे हो गुणाकार? ताकि इन बेचारी भूखी मांस पक्षियों मांसभक्षी मकड़ियों से बचने के लिए तुम भाग ना जाओ। कुछ ही पलों में हमेशा के लिए शांत हो गया प्रोफेसर अवस्थी। मैं प्रार्थना करूँगा प्रोफेसर की भगवान तेरी आत्मा को स्वर्ग में जगह दे, क्योंकि इस प्रक्षेपण मशीन के रूप में तूने गुणाकार को एक ऐसी शक्ति दे दी है जिसके बल पर गुणाकार दुनिया का मालिक बनने का सपना देख सकता है, और इस सपने की शुरुआत होगी यहाँ से। नव भारत। भारत अति आधुनिक डीएनए मिसाइल बनाने में सफल। परीक्षण के लिए मिसाइलें दिल्ली स्थित आर्मी हेडक्वार्टर पहुँची। निश्चय ही दिल्ली में एक बड़ा हंगामा होने जा रहा था। अभी बेखबर था जिससे दिल्ली का रखवाला। हम कहाँ जा रहे हैं परमाणु? हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया की दरगाह पर यह दुआ करने की मेरे मामा को अच्छा कर दो, उन्हें कोमा से निकाल कर नई ज़िंदगी बख्श दो। कोई दरगाह, कोई मंदिर, कोई गुरुद्वारा, कोई चर्च ऐसा नहीं छोड़ा विनय ने जहाँ वह अपने प्रोफेसर मामा की सलामती की प्रार्थना करने न गया हो। कोई तो सुनेगा, कोई तो इसकी फरियाद पूरी करेगा, कोई तो ईश्वरीय शक्ति विनय माँ, विनय के मामा को नई ज़िंदगी देगी। विनय का मामा प्रोफेसर कमल कुमार भारत के कुछ गिने चुने प्रसिद्ध वैज्ञानिकों में से एक है। परमाणु अपलंका का निर्माता, ज़िंदगी और मौत के पलड़े में झूलता हुआ। लेकिन इसके बावजूद भी प्रोफेसर कमल कुमार का वैज्ञानिक दिमाग सक्रिय है, उसकी अत्याधुनिक लैब में एक रोबोट के रूप में। परमाणु परमाणु, मिलिट्री हेडक्वार्टर पर तुम्हारी ज़रूरत है, क्विक। मिलिट्री हेडक्वार्टर जिसका चप्पा चप्पा विदेशी सुरक्षा व्यवस्था से घिरा हुआ है, क्योंकि यहाँ रखी है अत्याधुनिक और घातक डीएनए मिसाइल। लेकिन इतनी भारी सुरक्षा व्यवस्था के बावजूद भी क्या यहाँ रखी मिसाइलें सुरक्षित हैं? गुणाकार के चेहरे के भावों को देखकर कहें तो शायद नहीं। इतनी ज़्यादा सुरक्षा, इतने ज़्यादा कमांडो, मैं अकेला इतनों से नहीं निपट सकता। इनसे निपटने के लिए तो इतने ही ज़्यादा गुणाकार चाहिए। कुछ पलों बाद ही वहाँ तैनात हर कमांडो के सामने गुणाकार खड़ा था और उनके लिए समस्या बन रहा था। इस पर तो मेरे वारों का असर ही नहीं हो रहा। तड़ तड़, गोलियाँ तो इसके शरीर से आर पार जा रही हैं। धाड़ धाड़, इन सब के वार तो हमारा भरता बनाए दे रहे हैं। आ आ, जिसके प्रतिरूप वहाँ मौजूद कमांडोज को व्यस्त रखे हुए थे। वह कमाल है, किसी को फुर्सत नहीं कि वह मुझे रोके। आ, अभी तक ऐसा कोई नहीं था, लेकिन अब आ गया गुणाकार उर्फ प्रोफेसर रिचमंड। मुझे तुझे पहचानने में देर लगी। सरिया को एक से चार होते देखते ही मुझे समझ जाना चाहिए था कि वह तुम्हारा ही कारनामा हो सकता है। धड़ाक! परमाणु। परमाणु और गुणाकार के पिछले टकराव के बारे में जानने के लिए अपना पूर्व प्रकाशित कॉमिक गुणाकार, जो कि आपको परमाणु की प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। लेकिन मेरी समझ में अभी तक ये नहीं आया कि अभी तक तो तुम सिर्फ खुद को ही गुणा कर सकते थे, औरों को गुणा करने की ताकत तुम में कहाँ से आ गई? ओह, अपनी इस नई ताकत के बारे में मैं तुझे बताऊंगा तो अभी तू समझ नहीं पाएगा, इसलिए इसका लाइव डेमोन्स्ट्रेशन तू अपनी आंखों से देख ले। ये मैंने तेरी तरफ उछाली एक माचिस की तीली, ये मैंने उस पर डाली अपनी खास तरंगें, और ये हो गई तुझ पर माचिसों की तीलियों की बारिश। उफ, स्तब्ध परमाणु को संभलने का मौका ही नहीं मिला। परिणाम माचिस की लाखों तीलियों के ढेर के नीचे दबकर रह जाना पड़ा उसे। उफ, अब मैं इस ढेर में बुरी तरह दब गया हूँ। मुझे इन्हें अपने ऊपर से हटाकर तुरंत ही बाहर निकलना होगा।
और ऐसा करने में मुझे थोड़ा समय लगेगा। परमाणु के पास समय था कहाँ? हा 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 हा। माचिस की तीलियों के ढेर में दबे परमाणु, सुन, ये तेरी चिता तैयार हो गई है, जो इस सुलगती तीली की मदद से भक्क से जल उठने वाली है। भकाक! मुझे अफसोस है कि मैं तुझे इस चिता में ज़िंदा जलता नहीं देख सकता, क्योंकि डीएनए मिसाइलों के लिए उड़ना तुझे जलता देखने से ज़्यादा ज़रूरी है। ठहाका लगाता हुआ गुणाकार आगे बढ़ गया था। परमाणु को उस चिता में दबा छोड़कर, जिसकी लपटें परमाणु तक पहुँचने वाली थी। माचिस की तीलियों के इस ढेर में ऊपर लगी आग की तपिश को मैं महसूस कर रहा हूँ, और वह आग एक तीली से दूसरी तीली में लगती कुछ ही पलों में मुझ तक पहुँच जाएगी। और उस आग में मैं बच नहीं पाऊँगा, क्योंकि अपने ऊपर मौजूद तीलियों के ढेर को मैं अपनी ताकत लगाकर भी हटा नहीं पा रहा हूँ। परमाणु के लिए बचना मुश्किल था, जबकि गुणाकार के लिए उस स्टोर रूम में पहुँचना कतई मुश्किल नहीं था जहाँ रखी हुई थी डीएनए मिसाइलें। यही चाहिए मुझे। बहुत छोटी छोटी मिसाइलें हैं, लेकिन फिर भी ये इतनी सारी हैं कि मुझे अकेले के लिए इन सभी को ले जाना एक समस्या है। इस समस्या के हल के लिए मुझे एक सेकंड के लिए बाहर जाना होगा, क्योंकि बाहर मैंने एक जीप खड़ी देखी थी और प्रोफेसर अवस्थी की बनाई इस प्रक्षेपण गन की मदद से एक को सौ कर लेना मेरे लिए कोई मुश्किल काम नहीं है। अब इन सैकड़ों जीपों को चलाने के लिए सैकड़ों ड्राइवर भी चाहिए। गुणाकार के पास हर समस्या का हल था, जबकि परमाणु अपनी समस्या का हल बड़ी मुश्किल से सोच पाया था। मेरे शरीर पर एस्बेस्टस की पोशाक होने के कारण आग मेरे शरीर को इतनी जल्दी नुकसान नहीं पहुंचाएगी, इसलिए मुझे इंतज़ार करना चाहिए कि आग ऊपर की तीलियों को राख करती हुई जैसे ही मुझ तक पहुँचे, मैं हो जाऊँ ट्रांसमिट अपने आप को उस चिता से बचाकर। परमाणु तुरंत ही स्टोर रूम की तरफ लपका। गुणाकार के प्रतिरूप अभी भी यहाँ पर मौजूद हैं। इसका मतलब गुणाकार अभी वहाँ नहीं पहुँच पाया जहाँ सुरक्षित रखी हैं डीएनए मिसाइलें। ओह, शुक्र है सारी मिसाइलें अभी सही सलामत रखी हैं। ओ नो, ओ नो! अचानक परमाणु का मुँह ही नहीं, आंखें भी फटी की फटी रह गई थी। ओह, सारी मिसाइलें हवा में विलीन होती जा रही हैं। इसका एक ही मतलब है कि मेरे सामने मिसाइलों के प्रतिरूप पड़े हुए हैं। गुणाकार असली मिसाइलों को लेकर उड़नछू हो चुका है। यह अच्छा नहीं हुआ, यह अच्छा नहीं हुआ, क्योंकि उन मिसाइलों को हटाने के पीछे गुणाकार का एक ही मकसद हो सकता है, उनके बल पर सारी दुनिया को अपने सामने झुका लेना। वह अपने इस भयानक सपने पर काम करना शुरू करे उससे पहले मुझे उस तक पहुंचना। लेकिन कैसे, कैसे पहुंचूं मैं उस तक? तुम्हारे इस सवाल का जवाब मेरे पास है परमाणु। इधर गुणाकार। हा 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 हा। मैं उन डीएनए मिसाइलों का मालिक बन गया जिनकी मदद से मैं यहाँ बैठे बैठे हिंदुस्तान के किसी भी व्यक्ति को ख़त्म कर सकता हूँ। ऐसा करने के लिए मुझे बस उन व्यक्तियों के डीएनए चाहिए जिन्हें मैंने अपना शिकार बनाना है, और ये काम मेरे लिए मुश्किल नहीं है। एक बार ये काम हुआ फिर सारा देश वैसे ही नाचेगा जैसे मैं नचाऊंगा। धड़ाक! उससे पहले ही मैं तुझे तिगनी का नाच नचा दूंगा। परमाणु, तू यहाँ, तू तू यहाँ कैसे पहुँचा? मिसाइलों में वे ट्रेसर लगे हैं जो हर समय मिसाइलों की मौजूदगी की सूचना देते हैं। ये बात मुझे बताई मिलिट्री हेडक्वार्टर के चीफ ने।
अब मिसाइलों और तुझे एक साथ ही ले जाकर मैं मिलिट्री वालों के हवाले करूँगा। मेरी बात छोड़ परमाणु। हाँ, अगर तू डीएनए मिसाइलों को वापस ले जाना चाहता है तो देख, पूरा गोडाउन मिसाइलों से भरा हुआ है, जितनी चाहिए उतनी ले जा। ओ, गुणाकार ने तो मिसाइलों के ढेरों ढेरों प्रतिरूप बनाकर पूरे का पूरा गोदाम भर रखा है। इनमें से असली मिसाइल कौन सी है, कैसे पता चलेगा? लगता है आगे बढ़कर मिसाइलों को उठाने में तुझे शर्म आ रही है। कोई बात नहीं, मैं ऐसा इंतज़ाम किए देता हूँ कि मिसाइलें खुद तेरे पास चलकर आएँ। हा हा हा। ओ। खूब मचा, खूब बचा परमाणु, लेकिन बचा नहीं रहेगा, क्योंकि इन सभी मिसाइलों ने तेरा डीएनए ट्रेस कर लिया है। अब तो ये तेरी सांसों को रोक कर ही रुकेंगी। आ! और इस तरह बचकर तू अपनी सांसों को रुकने से नहीं बचा सकता, क्योंकि अपनी प्रक्षेपण मशीन से मैं इनकी संख्या इतनी ज़्यादा बढ़ा दूँगा कि हवा भी इनके वारों से नहीं बच पाएगी। हा हा हा। इस गन से मिसाइलों में एक विशेष पिन प्रवेश कराकर मिसाइलों को गुणा करने मेरे लिए मुश्किल काम नहीं है। उफ, वह मिसाइलों को गुणा करके मुझे उनका शिकार बनाने को आते रहे, और जिस तरह मिसाइलों की संख्या बढ़ रही है उससे लगता नहीं कि मैं ज़्यादा देर तक उसका शिकार बचने बनने से बचा रह पाऊँगा। लेकिन मैं उससे बचने के लिए करूँ तो क्या? यहाँ से उड़कर कहीं दूर चले जाने से भी कुछ नहीं होगा, क्योंकि मेरे डीएनए पर सक्रिय हुई ये मिसाइल भी मेरे पीछे पीछे जाएँगी। लेकिन यहाँ रहकर मैं अकेला इतनी सारी मिसाइलों का मुकाबला कैसे कर सकता? एक मिनट, एक रास्ता है, और वो है कि मिसाइलों की तरह मेरा शरीर भी सैकड़ों की संख्या में गुणा हो जाए, और ऐसा करने के लिए मुझे ज़्यादा कुछ नहीं करना होगा। गुणाकार के हाथों में थमी इस गन को उससे छीनना होगा। गन में भरी पिनों में से एक पिन को अपने शरीर में इजेक्ट करना होगा और फिर इस प्रक्षेपण मशीन से निकलती किरणों के सामने खड़ा होना होगा। बाकी का काम अपने आप हो जाएगा। अब जितनी मिसाइलें थी उतने ही परमाणु थे। हर परमाणु के हिस्से में एक मिसाइल थी और एक परमाणु के लिए एक मिसाइल को ख़त्म करना कोई बड़ी बात नहीं थी। बड़ा बड़ा बूम बूम जो धमाके आकाश में हो रहे थे उन्हें अपने मस्तिष्क में भी होता महसूस कर रहा था गुणाकार। उफ, परमाणु मेरी ट्रिक से मुझे ही मात दे रहा है, लेकिन मैं उसे कामयाब नहीं होने दूँगा। मुझे रोकने का जो समय था उसे तू बकवास करने में ख़राब कर चुका है। अब तो शुरू होता है तेरी पिटाई का समय, और तेरी पिटाई में अकेला नहीं मेरे सैकड़ों प्रतिरूप करेंगे। लेकिन ऐसा करने से पहले तेरी ये बैटरी तेरे शरीर से अलग खींच लूँ ताकि तू गुणा होकर बच ना पाए। धड़ाक! परमाणु के प्रतिरूपों को गुणाकार के होश ठिकाने लगाने में ज़्यादा देर नहीं लगी। जल्दी सारी स्थिति को वहाँ पहुँची मिलिट्री के हवाले करके गुणाकार को काला पानी जेल की तरफ़ लेकर उड़ चला। उड़ा जा रहा था परमाणु। समाप्त। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हुए मिलते हैं परमाणु सीरीज़ के अगले कॉमिक विशेषांक
मिशन एनर्जी में। तब तक के लिए धन्यवाद।